दोस्तों, अगर आप RO ARO exam के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस हैं और पहली ही बार में आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना चाहते हैं, आपके पास में कोई ऑप्शन ही नहीं है, मतलब आपको हर हाल में ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना ही है, तो मैं नहीं चाहता कि आपके पास में कोई कमी रह जाए। जितनी संभव से संभव कोशिश होगी मैं वो आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो आज के इस वीडियो को पूरा देखना, इसमें मैं आपको कुछ ज़रूरी चीज़ें बताना चाहता हूं जिसके बगैर आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि आपको strategy की तरफ भी फॉलो करना होगा। मेहनत तो सभी लोग कर रहे हैं, थोड़ा सा दिमाग लगा के आपको काम करना होगा। जैसा कि आपको बता दूं कि RO ARO का जो प्रीलिम्स का पेपर होता है, आप यहां पर देख सकते हैं, उसमें आपको दो पेपर मिलेंगे, मतलब GS 140 क्वेश्चन पूछी जाएंगी और हिंदी का 60 नंबर का पूछा जाएगा। ये दो पेपर आपको मिलते हैं प्रीलिम्स में। और यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा, ये आप देख सकते हैं प्रीलिम्स का एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है। और ये देखिए RO ARO प्रीलिम्स दो पेपर होते हैं प्रीलिम्स में, पेपर वन पेपर टू। GS के 140 क्वेश्चन टोटल पूछे जाएंगे और जनरल हिंदी के 60 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 140 क्वेश्चन करने के लिए आपको 120 मिनट यानी कि दो घंटे का समय मिलेगा और 60 क्वेश्चन करने के लिए आपको 60 मिनट का समय मिलेगा, यानी कि दो प्लस एक तीन घंटे का समय आपको मिलेगा। और आपको ये दो पेपर देने पड़ेंगे जिसमें कि टोटल 200 नंबर का ये पेपर आएगा। अब ध्यान से देखना, ये जो नंबर है प्रीलिम्स का, ये आपके फाइनल सिलेक्शन में जोड़ा नहीं जाएगा। तो इसमें आप और, और इसका जो प्रीलिम्स का पेपर आता है ये टफ भी आता है। 2021 में इसका पैटर्न चेंज हो रहा, हो चुका है, तो गलती से भी कहीं ऐसी जगह से मत पढ़ना जहां पर पुराने पैटर्न के हिसाब से पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो 140 और प्लस 60, 200 में से आपको लगभग कितने नंबर लाने पड़ेंगे, तो 60 में से इधर पे टारगेट कर लो 50 क्वेश्चन का, और 140 में से इधर पे आप टारगेट कर लो 80 नंबर का। आप विश्वास मानिए, चाहे आपको कोई कितना भी बोलता रहे, आपने अगर ये दो चीज़ें कर ली, इससे ज़्यादा मतलब आपको तो लोग बोलेंगे कि ऐसा कर लो, ये कर लो, वो कर लो, आपको उसको फॉलो नहीं करना है, क्योंकि हमारी नज़रों के सामने जो बच्चे सेलेक्ट होते रहे हैं, 80 क्वेश्चन का टारगेट आप लेकर चलो, यहाँ पर 50 क्वेश्चन का टारगेट यहाँ पर लेकर चलो, 130 होता है, दो चार क्वेश्चन मान लो आपके गलत भी हो गए, उसके बाद में अगर आपने फाइनली 120 से 125 नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो कोई रोक नहीं सकता आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई होने में। पूरी जी जान पूरी मेहनत से आप पढ़ रहे हैं, तो ये प्लानिंग आपके मन में होना चाहिए कि 120 नंबर के आसपास में अगर आपके आ गए 120 से 25 के बीच में, तो आपका cutoff क्वालिफाई होने से कोई रोक नहीं सकता है। इससे कम ही cutoff जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है।
दूसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान देनी है कि पिछले दो तीन सालों में जो पेपर पूछा जा रहा है उसके हिसाब से आपको ये समझना है कि कौन सा सब्जेक्ट ज़्यादा पूछा जा रहा है, उसको ज़्यादा वेटेज के साथ में पढ़िए। कौन से सब्जेक्ट का कौन सा चैप्टर ज़्यादा डिटेल में पूछा जा रहा है तो उसको डिटेल में पढ़ें। जो चीज़ ज़्यादा पूछी नहीं जा रही है उस पर टाइम क्यों वेस्ट करते हो। पिछले साल के पेपर में कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे गए ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप गलती कर रहे हो और जो चीज़ पूछी नहीं जाती है उसको ज़्यादा टाइम दे रहे हो, जो चीज़ ज़्यादा पूछी जाती है उसको कम समय दे रहे हो। तो ये सब गलतियाँ आप लोग ना करना। तो अभी ये सब कुछ आपको बताऊंगा। उसके अलावा बताना चाहता हूँ कि ये जितनी भी प्रकार की प्लानिंग है, आपको कोई भी प्लानिंग पर ध्यान मत दीजिए। ये सारी चीज़ें कर करा के हमने कोर्स तैयार किया है। अगर आप उसको ज्वाइन करके हमारे साथ में पढ़ना चाहते हो, मेरे गाइडेंस में तैयारी करना चाहते हो प्लानिंग के साथ में, तो भी बैच स्टार्ट हो चुका है। बैच वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर है, उस पर आप इंक्वायरी कर सकते हैं। जिसमें मतलब एक बार आपने बैच ले लिया, उसके बाद में अलग से आपको ना कोई किताब लेनी है, ना कोई कंटेंट कहीं से देखना है, ना कोई स्टडी मटेरियल कहीं से लेना है। जितना हम बताएंगे सिर्फ उतना फॉलो कर लिया तो कम से कम मेहनत में आप एग्ज़ाम निकाल लोगे। एग्ज़ाम तो आप अपने तरफ से भी निकाल सकते हो। तो यहाँ पर आप देखें, बस ये कि हमारे गाइडेंस में आप पढ़ोगे तो आपको मेहनत उतनी नहीं करनी पड़ेगी। अगर आप पिछले साल के 2021 वाले पेपर को एनालिसिस करें तो देखो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं करंट अफेयर्स वाले सेक्शन से, लगभग 21 क्वेश्चन, मतलब 21 क्वेश्चन तो डायरेक्ट पूछे गए हैं, दो क्वेश्चन ज्योग्राफी के करंट से पूछे गए हैं, पॉलिटी के दो क्वेश्चन करंट से पूछे गए हैं, तीन क्वेश्चन इकोनॉमी और चार यूपी और चार जीके मिलाकर कुल लगभग 36 क्वेश्चन दोस्तों, लगभग 36 क्वेश्चन डायरेक्ट प्लस इनडायरेक्ट तरीके से देखो तो 36 क्वेश्चन एक बहुत बड़ी वैल्यू होती है। और 36 क्वेश्चन दोस्तों इस बार के प्रीलिम्स में पूछे गए हैं करंट अफेयर्स से। तो सबसे ज़्यादा आपको ध्यान इसी में देना है। और 36 के 36 क्वेश्चन हमारे वीडियो से डायरेक्ट फंसे थे, हमने आपको विद प्रूफ इसका वीडियो भी दिखाया है। जिसको विश्वास नहीं हो रहा हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। इसके अलावा वर्ल्ड ज्योग्राफी से 26 क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके अलावा साइंस के 19 क्वेश्चन पूछे गए हैं, एंशिएंट और मिडिवल हिस्ट्री के आठ क्वेश्चन पूछे गए हैं और इंडियन नेशनल मूवमेंट यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री के पंद्रह, तो पंद्रह और आठ मिलाकर तेईस क्वेश्चन पूछे गए हैं। और economy Indian polity economic culture के दस क्वेश्चन, यानी कि मोटा मोटी देखा जाए तो पांच सब्जेक्ट भी अच्छे से कर लोगे ना तो कोई आपका सिलेक्शन रोक नहीं सकता है। करंट अफेयर्स कर लो, ज्योग्राफी कर लो, साइंस कर लो, हिस्ट्री कर लो, पॉलिटी कर लो, तो आपके इन्हीं सेक्शन से आप कट अस्सी से ज़्यादा नंबर आप ले आओगे और cutoff आपका क्वालिफाई हो जाएगा। बाकी बचे हुए टॉपिक में देखो यूपी स्पेशल से उन्नीस पूछे गए हैं, रीजनिंग के पंद्रह क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो कुल मिलाकर ये आपको पूरा रेशियो दे रखा है और ये अगर आप हमारे बैच में एडमिशन लेते हैं तो हम आपको ये सारी प्लानिंग का डेटा देते हैं कि आपको किस तरीके से चलना है, क्योंकि मेहनत तो हर कोई कर रहा है। जब तक आप प्लानिंग के हिसाब से नहीं पढ़ेंगे तो आप किस तरीके से एग्ज़ाम निकालेंगे। बाकी दोस्तों अगर आप अपनी तरफ से मेहनत कर रहे हैं तो भी आपको ऑल द बेस्ट है। आप मेरे गाइडेंस में, मतलब जो मैं यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ उसी के गाइडेंस को ही फॉलो करते रहे तो भी आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा। बस मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोगों का साल ना बर्बाद हो और पूरे शिद्दत के साथ में आप पढ़ें और एग्ज़ाम निकालें। Thank you so much guys, Vande Mataram.